Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeen Hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर है इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, हमने पिछले वीडियो में बात की थी खरबूजा खाने के फ़ायदे के बारे में और अब हम बात करने जा रहे हैं तरबूज के फ़ायदे के बारे में, क्योंकि खरबूजा और तरबूज एक ऐसी चीज़ है जो गर्मियों में कॉमनली अवेलेबल होती है और एक तरबूज जो वाटरमेलन है वो तो पूरे वर्ल्ड में सब जगह मिलता है और पूरे साल भर मिलता है। Somehow it is a very surprising thing कि all over world watermelon available होता है। और वाटरमेलन एक ऐसी चीज़ है कि जो सबको अच्छा लगता है, मीठा होता है, सुंदर होता है, लाल रंग इसका बड़ा अट्रैक्टिव होता है, तो सब लोग इसे खाना पसंद करते हैं। अब हम बात करेंगे कि क्या प्रेगनेंसी में तरबूज खा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल खा सकते हैं। इसमें ऐसा कोई भी पदार्थ नहीं पाया जाता, ऐसा कोई केमिकल नहीं है जो प्रेगनेंसी में आपको या आपके बच्चे को नुकसान पहुंचाएगा। तो आप आराम से तसल्ली से तरबूज खा सकती हैं। लेकिन जब आप ये तरबूज खा रही होंगी तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा कि मुझे इसको खाने से क्या-क्या फ़ायदे हो रहे हैं या इसमें ऐसी क्या-क्या चीज़ें हैं जो मेरे को और मेरे बच्चे को फ़ायदा करेंगी। तो इस वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि तरबूज के अंदर क्या-क्या गुण हैं जिससे कि हमें प्रेगनेंसी के दौरान काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। सबसे इम्पॉर्टेंट तो तरबूज गर्मियों में आया जा आता है और गर्मियों में क्यों आता है, क्योंकि इसमें पानी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ये एक तरीके से हमारे शरीर में पानी की कमी को पूर्ति करता है। 100 ग्राम तरबूज के अंदर 90 एम एल वाटर होता है, यानी कि 90% पानी होता है, और जिससे कि जब भी आप इसे खाते हैं तो आपको पानी की कमी की पूर्ति हो जाएगी। बहुत सारा इसमें फाइबर होता है तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या से आपको निजात मिल जाएगी, आपको फीलिंग इफेक्ट देगा, आपका पेट भरा हुआ लगेगा। और जब शुरुआती जो महीने होते हैं प्रेगनेंसी के, जब आपसे और कुछ खाया नहीं जाता है तो शरीर में पानी की कमी भी हो जाती है, न्यूट्रिशंस की कमी भी हो जाती है, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हो रही होती है, जिसे कि मॉर्निंग सिकनेस कहते हैं। तो मॉर्निंग सिकनेस में तरबूज खाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि पानी की कमी के साथ-साथ आपको टेस्ट भी मिल रहा है और आपको उसमें शुगर और बाकी न्यूट्रिशंस भी मिल रहा है, तो ये आराम से खाया जाता है। और तरबूज का आप शेक भी बना सकती हैं, स्मूदी भी बना सकते हैं जो कि पिया जाता है। तो शुरू के 3 महीनों में अगर आपसे सॉलिड नहीं खाया जा रहा तो आप पीने की चीज़ों में तरबूज को ऐड कर सकती हैं। इसके साथ में आप खरबूजा भी ले सकती हैं, तो दोनों आपको बहुत फ़ायदा करेंगे। इसके अलावा तरबूज के, तरबूज के अंदर एक lycopene होता है जिसके कारण इसका रंग लाल होता है, और lycopene एक बहुत सुपर antioxidant केमिकल है जो कि बहुत सारी मेडिसिन्स में मिलता है। lycopene के नाम से बहुत सारे कैप्सूल्स आते हैं जो सभी मरीज़ों को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो ये नेचुरल lycopene है जो कि एक टमाटर में भी पाया जाता है, तो तरबूज में भी पाया जाता है, जिससे कि आपकी immunity स्ट्रांग होती है और आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है और आपको रोग से लड़ने की शक्ति मिल जाती है। तो ये आपके बच्चे को और आपको दोनों को रोगों से बचाता है। तो तरबूज का सेवन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है।
इसके अलावा तरबूज खाने से जो आपके एसिडिटी बनती है या सीने में आपके जलन होती है या आपको थोड़ा सा अपर एब्डोमेन में यहाँ की तरफ पेन महसूस होता है तो वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाता है, क्योंकि इसमें वाटर और जो फाइबर और जो इसके न्यूट्रिशंस हैं उससे एसिड का नलिफिकेशन हो जाता है और आपको एसिडिटी से निजात मिलती है। इसके अलावा इसमें जो बहुत ज़्यादा पानी होता है तो पानी की वजह से और इसमें जो कुछ ऐसे केमिकल्स भी होते हैं जो आपके यूरिनरी ट्रैक्ट के यानी कि आपके पेशाब की नली में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, जो कि प्रेगनेंसी में काफ़ी ज़्यादा कॉमन है यूटीआई होना, तो उसमें भी ये आपको फ़ायदा करता है। यूटीआई को ये काफ़ी हद तक रोकता है, यानी कि आपकी यूरिनरी ट्रैक्ट को, पेशाब की नली के इन्फेक्शन को ये रोक देता है। इसमें कैल्शियम और फास्फोरस काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं जो कि आपकी हड्डियों को मजबूत करते हैं और आपके बच्चे की हड्डियों को भी स्ट्रॉन्गर बनाते हैं। और कैल्शियम और फास्फोरस के साथ इसमें विटामिन बी भी होता है, vitamin c भी होता है, जो मसल क्रैम्प्स को रोकता है। तो कई बार प्रेगनेंसी के अंदर आपके मसल्स में क्रैम्प की संभावना है, मतलब परेशानी आपको काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो तरबूज खाने से वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। इसके अलावा जो तरबूज है, जो प्रेगनेंसी में पैरों में आने वाली सूजन है जिसको कि इडीमा बोला जाता है, पीडल इडीमा को भी काफ़ी हद तक ये कम कर देता है। इसके जो विटामिन्स हैं और न्यूट्रिशंस हैं वो उसको काफ़ी हद तक इसको सही कर देते हैं। तो प्रेगनेंसी के जो पीडल इडीमा यानी पाँव की सूजन को कम करने के लिए भी ये फ़ायदेमंद है। इसके अलावा जो उसका lycopene है वो आपकी त्वचा का, स्किन का कलर टोन भी अच्छा रखता है, क्योंकि प्रेगनेंसी में थोड़ा सा आपने देखा होगा यहाँ झाइयाँ बन जाती हैं आंखों के आसपास और मुंह पे और पेट पर भी कई निशान बन जाते हैं। तो ये lycopene आपका कलर पिगमेंटेशन भी आपका ठीक रखता है, ये आपको सुंदर बनाए रखता है, आपको स्वस्थ बनाए रखता है, आपके immunity से दूर रखता है और आपको बहुत सारी बीमारियों से निजात दिलाता है। तो आप समझ गई होंगी कि तरबूज खाना कितना फ़ायदेमंद है आपके लिए प्रेगनेंसी में। लेकिन अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि मुझे कितना सारा खाना होगा, कहीं एक पाँच किलो का तरबूज तो नहीं खाना मुझे। नहीं नहीं, आपको इतना सारा नहीं खाना, आप 100 से 200 ग्राम तक तरबूज खा सकती है, जो कि आपको डेली रूटीन पे आप ले सकती हैं, जिससे कि आपके डाइट में न्यूट्रिशंस और विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को पूरा करेगा और जो भी इससे फ़ायदा आपको मिलना चाह रहा है वो पूरी तरह मिलेगा। हर चीज़ की अति बुरी होती है तो बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं खाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा खाने से फिर आपको फ्लैटुलेंस हो सकता है, यानी पेट में गैस बन सकती है, आपको अपच की शिकायत हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन तो ये रिलीव करता है, लेकिन कई बार डायरिया ज़्यादा कर सकता है अगर आप बहुत ज़्यादा खाएंगी तो। और अगर आपने इसको धोकर साफ़ करके नहीं खाया, रखा हुआ तरबूज खाया तो पेट खराब हो सकता है। तो इसलिए थोड़ा सा बचाव रखें, हमेशा किसी भी फल को खाएं हमेशा ताज़ा धोकर साफ़ करके और ताज़ा काटा हुआ ही फल खाना होता है। जूस से ज़्यादा आपको फाइबर होल फ्रूट के अंदर मिलता है, तो हमेशा होल फ्रूट को ही प्रेफर करें। और अगर फिर भी अगर आपसे सॉलिड नहीं खाया जा रहा तो आप उसका स्मूदी बना सकते हैं ताकि उसका फाइबर आपको मिल जाए। मैं समझती हूँ कि इस वीडियो में जो दी गई जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। अगर आपके फिर भी कोई क्वेश्चंस हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकती हैं, हम आपके जवाब ज़रूर देंगे। आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।